नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख और आप देख रहे हैं capital TV की स्पेशल स्टोरी। Congress के लिए हर राज्य से इस वक्त बुरी खबरें सामने आ रही हैं। अब Madhya Pradesh में भी Congress की अंदरूनी गुटबाजी खुलकर सामने आ चुकी है। पूर्व सीएम Kamal Nath ने राहुल गांधी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। Kamal Nath के बागी तेवरों ने सोनिया और खड़गे की मुश्किलों में इजाफा कर दिया है। पूर्व सीएम Kamal Nath के ताजा बयान और उनके बेटे Chhindwara से सांसद Nakul nath की जनसभाएं Congress में बड़ी उठापटक की तरफ इशारा कर रही हैं। दोनों के BJP ज्वाइन करने को लेकर राजनीतिक गलियारों में जमकर चर्चाएं हो रही हैं। एक तरफ Kamal Nath ने 3 फरवरी को कहा कि कोई भी किसी भी पार्टी में जाने के लिए आजाद है, तो वहीं Nakul nath भी लगातार आदिवासियों के बीच जनसभाएं कर रहे हैं, लेकिन नकुल Congress के लिए नहीं बल्कि नाथ परिवार के लिए वोट मांग रहे हैं। Kamal Nath ने सोनिया और राहुल गांधी को दी चुनौती। Madhya Pradesh में होने जा रहा है बड़ा खेला। 2024 चुनाव से पहले Congress को लग सकता है बड़ा झटका। Congress नहीं, पिता की उपलब्धियां गिना रहे हैं Nakul nath. BJP ज्वाइन करेंगे Nakul nath. आमतौर पर किसी भी पार्टी का राजनेता या जनप्रतिनिधि जब जनता के बीच वोट मांगने के लिए जाता है तो वो अपनी पार्टी की उपलब्धियां गिनाते हुए पार्टी का चुनाव प्रचार करता है और पार्टी के पक्ष में वोट की मांग भी करता है। लेकिन Chhindwara के आदिवासी अंचलों में सभाएं करने पहुंचे सांसद Nakul nath ने अपने भाषण के दौरान सीधे अपने पिता और पूर्व सीएम Kamal Nath के 42 सालों के विकास और जनता के लिए किए गए कामों की उपलब्धियां जो हैं वो गिनाई। आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर भी नकुल ने नाथ परिवार के लिए वोट मांगने शुरू कर दिए। कयास लगाए जा रहे हैं, उन्होंने तय कर लिया है कि लोकसभा का चुनाव नाथ परिवार से कोई और नहीं लड़ेगा। हालांकि आने वाले लोकसभा चुनाव में कहीं भी वो Congress के लिए वोट मांगते नजर नहीं आ रहे हैं। ऐसे में कयास ये भी लगाए जा रहे हैं कि Nakul nath BJP का दामन थाम सकते हैं। राजनीतिक विश्लेषकों का कहना है कि कुछ दिनों पहले ही दिल्ली में आने वाले लोकसभा चुनाव के लिए भाजपा ने क्लस्टर प्रभारी नियुक्त किए थे, लेकिन अचानक से सभी क्लस्टर प्रभारी संभाग में बदलाव कर दिया गया। इसी कड़ी में जबलपुर संभाग के क्लस्टर प्रभारी कैबिनेट मंत्री प्रहलाद पटेल को भी रीवा की जिम्मेदारी देते हुए जबलपुर संभाग में कैलाश विजयवर्गीय को जिम्मा दिया गया। कयास ये भी लगाए जा रहे हैं कि पूर्व सीएम Kamal Nath और प्रहलाद पटेल के बीच यहां पर आपसी तालमेल नहीं बन पाता। शायद इसलिए पहले से रणनीति तय की जा रही है कि नाथ परिवार BJP में शामिल हो तो किसी भी प्रकार का दखल जबलपुर संभाग जो, जो जिला है वहां पर ना हो। राजनीतिक जानकारों का मानना है कि 27 फरवरी को राज्यसभा के चुनाव होने हैं। Madhya Pradesh में 5 राज्यसभा की सीटें खाली हुई हैं, जिसमें से 4 में BJP का आना लगभग तय माना जा रहा है। वहीं एक Congress के पक्ष में आ सकती है, लेकिन उसके पहले BJP बड़ा खेल करने की तैयारी में है, तो जिससे कई सवाल खड़े हो गए हैं।
राजनीतिक गलियारों में चर्चा यह है कि पूर्व सीएम Kamal Nath के साथ करीब 22 विधायक भी BJP के समर्थन में आएँगे तो इससे पाँचों राज्यसभा सीट में BJP का कब्जा होगा और एक राज्यसभा के सदस्य पूर्व सीएम Kamal Nath भी हो सकते हैं। इसके बाद Kamal Nath को केंद्र में कैबिनेट मंत्री का तोहफा भी मिल सकता है। फिलहाल ये कयास लगाए जा रहे हैं और इस तरह की चर्चाएँ Madhya Pradesh में चल रही हैं। Madhya Pradesh के Chhindwara से सांसद Nakul nath ने बड़ा ऐलान भी कर दिया। दरअसल 5 फरवरी को परासिया में एक आभार जनसभा को संबोधित किया गया था और इस दौरान Madhya Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री Kamal Nath के बेटे Nakul nath ने ऐलान किया कि आगामी लोकसभा चुनाव वो Chhindwara जिले से ही लड़ेंगे। ऐलान करते हुए Nakul nath ने यह भी कहा कि आगामी लोकसभा चुनाव में आपका उम्मीदवार होऊंगा। मतलब आपको बता दें कि विधानसभा चुनाव में Congress की हार हो गई थी, लेकिन Chhindwara जिले में सभी सीटों पर Congress जीत गई थी। Chhindwara सांसद Nakul nath परासिया में जनसभा को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा, अफवाह चल रही है कि Chhindwara से लोकसभा चुनाव Kamal Nath लड़ेंगे। मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि मैं ही Chhindwara से लोकसभा का प्रत्याशी रहूंगा। Kamal Nath जी का पूरा सहयोग मेरे साथ रहेगा और वो मेरा मार्गदर्शन भी करेंगे। इस दौरान Nakul nath के साथ मंच पर पूर्व मुख्यमंत्री Kamal Nath भी मौजूद थे। Nakul nath ने आगे कहा, मुझे आप पर पूरा भरोसा है। बयालीस साल आपने Kamal Nath परिवार का साथ दिया है, अपना प्यार और आशीर्वाद दिया है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आने वाले लोकसभा चुनाव में भी आप वही प्यार और आशीर्वाद नाथ परिवार को देंगे। एक तरफ तो Congress के नेता कहते नजर आ रहे हैं कि लोकसभा का टिकट तय करने का फार्मूला बनाया गया है, पर Congress सांसद Nakul nath पहले ही अपने नाम का ऐलान कर रहे हैं। इस बयान के कई मायने निकाले जा रहे हैं। पहला कयास लगाया जा रहा है कि इस ऐलान से स्पष्ट हो गया है कि Chhindwara से Nakul nath चुनाव लड़ने की मंशा रखते हैं और वो Kamal Nath लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे। दरअसल पिछले कई दिनों से पूर्व सीएम Kamal Nath के लोकसभा चुनाव लड़ने की अटकलें लगाई जा रही थी। चार दिनों के प्रवास पर पूर्व सीएम Kamal Nath और सांसद Nakul nath Chhindwara पहुंचे, जिसके चलते सोमवार को वो सुबह राम राम पत्रकों की पूजा अर्चना के बाद परासिया में जनसभा की और यहीं से कई तरह के बयान जो है वो सामने आए और लोकसभा चुनाव के चंद महीने बाकी रह गए हैं। इससे पहले सांसद Nakul nath अपने पिता पूर्व मुख्यमंत्री Kamal Nath के साथ लगातार एक्टिव नजर आ रहे हैं। उन्होंने आज शिकारपुरा निवास पर जहां विभिन्न ब्लॉक के Congress पदाधिकारियों की बैठक ली, तो वहीं परसिया में जनसभा को भी संबोधित किया। दो दिन पहले वो सौसर के नंदनवाड़ी और चौराई के सिरे गांव भी पहुंचे थे, जहां भी उन्होंने कई तरह के बयान दिए। तो क्या अब सिंधिया के बाद Kamal Nath करेंगे Congress से बगावत? क्या राहुल गांधी से नाराजगी के चलते Kamal Nath हुए हैं बागी? राहुल ने Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव हार के लिए Kamal Nath को बताया था जिम्मेदार। 2023 का Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव Kamal Nath के नेतृत्व में Congress ने लड़ा था, लेकिन Congress को राज्य में शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा। आपको बता दें कि विधानसभा चुनावों में 230 विधानसभा सीटों में से एक सीटें जीतने वाली BJP को अड़तालीस दशमलव।
बासठ फीसदी वोट मिले, जबकि छियासठ सीटें जीतने वाली Congress को चालीस दशमलव पैंतालीस प्रतिशत वोट मिले थे। साल 2019 लोकसभा चुनाव में Congress की प्रदेश इकाई के पूर्व अध्यक्ष Kamal Nath का गढ़ कही जाने वाली Chhindwara सीट पर ही पार्टी जीत पाई थी। उनके बेटे Nakul nath ने सांसद जो है वो इस सीट से ही उन्होंने कब्जा जमाया था, जबकि 28 सीटें जो थी उस पर BJP ने बम्पर जीत दर्ज की थी। इस बार BJP Chhindwara पर भी जीत दर्ज करने के इरादे से Kamal Nath को अपने पाले में लाने के लिए जुगत लगा रही है, क्योंकि Chhindwara जो है वो Kamal Nath का गढ़ कहा जाता है। वहीं जिस तरह से हार का जिम्मेदार ठहराते हुए Kamal Nath की जगह जीतू पटवारी को प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया, उससे भी Kamal Nath में खासी नाराजगी है। इस बीच Congress की Madhya Pradesh इकाई के अध्यक्ष जीतू पटवारी ने भी रविवार को दावा कर दिया कि आगामी लोकसभा चुनावों में उनकी पार्टी राज्य की उनतीस में से कम से कम पंद्रह से ज्यादा सीटों पर जीत दर्ज करेगी। इसके साथ ही पटवारी ने सत्ताधारी BJP के उन दावों को खारिज कर दिया जिसमें उसने आगामी आम चुनावों में सभी उनतीस सीटें जीतने की बात कही थी। जीतू पटवारी ने ग्वालियर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, उनतीस सीटें जीतने का दावा करके BJP मतदाताओं को चुनौती दे रही है। मैं दावा नहीं करूंगा, लेकिन परिणाम सच्चाई दिखाएंगे। मत प्रतिशत से पता चलता है कि Congress Madhya Pradesh में पंद्रह से अधिक लोकसभा सीटों पर जीत दर्ज करेगी। BJP Madhya Pradesh में लोकसभा चुनाव की दृष्टि से यहां पर कहें कि सभी उनतीस लोकसभा सीटों पर प्रभारी और संयोजक घोषित कर चुकी है। शनिवार को प्रदेश BJP के कार्यालय में दिन भर चली बैठकों के बाद सीनियर नेताओं से विचार विमर्श के बाद देर रात सूची जारी कर दी गई। BJP की तरफ से जारी की गई सूची के अनुसार भिंड सीट का संयोजक अवधेश कुशवाहा, सह संयोजक में मेघ सिंह गुज्जर और प्रभारी लोकेंद्र पराशर को बनाया गया है। इसी तरह Congress के कब्जे वाली संसदीय सीट Chhindwara का संयोजक शेषराव यादव और प्रभारी नरेश दिवाकर को बनाया गया है। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव के लिए BJP ने Madhya Pradesh में सात क्लस्टर जो है, सात क्लस्टरों में उसे बांटा है और सात बड़े नेताओं को इसकी जिम्मेदारी दी है, जबकि ग्यारह सीट ऐसी हैं जहां लोकसभा प्रभारी और संयोजक के साथ सह संयोजक भी बनाए गए हैं। यानी BJP मिशन उनतीस पर लगी हुई है। Madhya Pradesh की उनतीस लोकसभा सीटें कई मायनों में BJP के लिए काफी खास हैं और इसके लिए BJP लगातार एक्शन प्लान बना रही है। लेकिन Congress की जो अंदरूनी गुटबाजी है वो अब खुलकर सड़क पर आ चुकी है। जीतू पटवारी का गुट जो है वो उनके साथ नजर आ रहा है, तो वहीं Nakul nath और Kamal Nath, क्योंकि Chhindwara से Nakul nath मौजूदा सांसद हैं, तो वहीं Kamal Nath के भी चुनाव लड़ने की यहाँ पर अटकलें लगाई जा रही थी। लेकिन आज ये पूरी तरह से तस्वीर साफ हो गई है कि Kamal Nath का चुनाव लड़ने का कोई इरादा नहीं है, बल्कि Chhindwara से Nakul nath ही चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने कहा है कि यहाँ पर Chhindwara से वही प्रत्याशी होंगे, लेकिन वो यहाँ पर किसके टिकट पर प्रत्याशी होंगे ये बड़ा सवाल है, क्योंकि अभी तक Congress ने यहाँ पर किसी भी उम्मीदवार का ऐलान नहीं किया है। सिर्फ यहाँ पर एक जो उम्मीदवार हैं उनकी एक सूची तक नहीं बनाई गई है, लेकिन यहाँ पर नामों पर विचार चल रहा है। लेकिन जिस तरह से Nakul nath ने आज सीधी चुनौती यहाँ पर Congress नेतृत्व को दी है, उससे साफ हो जाता है कि वो बागी तेवर अपना चुके हैं। उनका साफ कहना है कि वो Chhindwara से ही मैदान में उतरेंगे। यानी Chhindwara सीट एक तरफ BJP अपने पाले में करना चाहती है, उसके लिए वो लगातार यहाँ पर Kamal Nath पर डोरे डाल रही है। तो Kamal Nath भी नाराज हैं राहुल गांधी से, और राहुल गांधी ने अपनी यात्रा के दौरान पश्चिम बंगाल में जिस तरह का बयान दिया था, उस बयान से भी Congress के कई दिग्गज नेता उनसे खफा हो गए हैं। राहुल गांधी ने साफ कहा था कि जो Congress की विचारधारा से सहमत नहीं है वो चाहे तो यहाँ पर पार्टी छोड़ सकता है। जिस तरह से मिलिंद देवड़ा और यहाँ पर सिंधिया और जितने भी जो नेता छोड़कर गए हैं वो भी, और अब जो मौजूदा नेता हैं अगर वो Congress की विचारधारा से सहमत नहीं हैं तो वो पार्टी छोड़ सकते हैं, मुझे इससे कोई आपत्ति नहीं होगी। तो उनके इस बयान को भी Kamal Nath जो है वो इससे जोड़कर देखा जा रहा है। पूरा जो यहाँ पर जो राजनीतिक समीकरण उभर कर आ रहे हैं, Madhya Pradesh में आने वाला वक्त जो है वो Congress के लिए मुश्किलों भरा हो सकता है। और 2024 लोकसभा चुनाव में अब ज्यादा वक्त नहीं है, चुनाव आयोग कभी भी तारीखों का ऐलान कर सकता है। ऐसे में Congress की दिक्कतें लगातार बढ़ रही हैं, चाहे फिर वो यूपी हो, बिहार हो, बंगाल हो, महाराष्ट्र हो, हर जगह से यहाँ पर Congress के लिए बुरी खबरें सामने आ रही हैं। अब Kamal Nath की जो बागी तेवर हैं उन्होंने भी यहाँ पर Congress आला कमान की दिक्कतों में इजाफा कर दिया है। तो ये थी हमारी स्पेशल स्टोरी। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।